जौनपुर कहकर एक गांव में श्वेता नाम की एक काली लड़की रहती है, जो अपने मम्मी पापा कुलजीत और उषा के साथ रहती है। श्वेता के माता पिता बहुत अमीर होते हैं। वो एक बड़े बंगले में रहती है, लेकिन उसके काले रंग के कारण कोई भी लड़का उससे शादी के लिए तैयार ही नहीं होता। एक दिन, मम्मी ये देखो, ये धीरज है। हम दोनों पिछले एक हफ्ते से एक दूसरे से बात कर रहे हैं। हम पार्क में मिले थे। धीरज मुझसे बहुत प्यार करता है मम्मी, और मैं भी उससे प्यार करती हूँ। क्या? हाँ मम्मी, हम दोनों शादी के बारे में सोच रहे हैं। उसके घर वालों को मेरे काले रंग से कोई ऐतराज नहीं। अब बस मुझे आप दोनों की परमिशन चाहिए। नहीं, हरगिज नहीं, तू इस लड़के से शादी नहीं करेगी। लेकिन क्यों पापा? मैं धीरज से बहुत प्यार करती हूँ और वो भी मुझसे बहुत प्यार करता है, तो हम दोनों शादी क्यों नहीं कर सकते? तूने शक्ल देखी है अपनी? अरे ये लड़का कितना हैंडसम है, और तू देख, तुझे क्या लगता है इसे कोई और लड़की नहीं मिल सकती? मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि ये लड़का तेरे पीछे सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए पड़ा है, और नहीं तो क्या। श्वेता बेटा, तेरी माँ बिल्कुल सही कह रही है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है मम्मी पापा, मेरा यकीन कीजिए। वो बहुत अच्छा और भला लड़का है। उसकी फैमिली वाले भी बहुत केयरिंग और प्रोटेक्टिव है, उनमें जरा भी लालच नहीं है। देख, हमें जो कहना था हमने कह दिया, अब आगे तेरी मर्जी। श्वेता धीरज के प्यार में अंधी हो चुकी थी, इसीलिए वो दोनों शादी कर लेते हैं और वो अपने ससुराल में जाती है। ससुराल में उसकी सास जया, ससुर राजेंद्र और पति धीरज होता है। आओ मेरी सपनों की रानी, तुम्हारा मेरे इस छोटे से महल में स्वागत है। हट जा, मेरी बहू आई है, इसका स्वागत तो हम अच्छे से करेंगे। फिर जया श्वेता की आरती उतारती है और उसका घर के अंदर स्वागत करती है। श्वेता को ससुराल में खूब प्यार मिलता है। ये ले बहू, ये रसमलाई खा और ये छोले कुलचे भी खत्म करने हैं तुझे। खास तौर पर मैंने तेरे लिए ही बनाए हैं। Thank you माँ जी, आप बहुत अच्छी हो। तुमसे ज्यादा नहीं बहू। ये लो श्वेता, ये मेरी तरफ से wedding gift. Thank you Dheeraj. Dheeraj और श्वेता रात को रोमांस करते हैं और साथ में प्यार भरा समय भी बिताते हैं। एक हफ्ते बाद श्वेता अपनी मम्मी पापा के घर जाती है और वो उन्हें फोटोज दिखाती है। ये देखो मम्मी, इन फोटोज में तो दिख ही रहा है ना कि मेरे ससुराल वाले मुझसे कितना प्यार करते हैं। देखिए। श्वेता, ये सब बस तेरे पैसों के लिए तुझे अच्छे से बर्ताव कर रहे हैं। तू एक काम कर, इन्हें कह दे कि मुझे मेरे मम्मी पापा ने जायदाद से बेदखल कर दिया है, तब देखना कि कैसे सबका रवैया बदलता है। क्या माँ आप भी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हाँ श्वेता बेटा, तेरी मम्मी जो कह रही है एक बार वो आजमा कर देख, फिर सबके असली चेहरे देखकर तू खुद ही हैरान हो जाएगी। श्वेता थोड़ी असमंजस में पड़ जाती है, लेकिन वो वही करती है जो उसके मम्मी पापा ने उसे कहा होता है। ठीक है मम्मी पापा, आप दोनों ने जैसा कहा है मैं वैसा ही करूंगी और आप दोनों को यह साबित भी करूंगी कि मेरे ससुराल वाले लालची नहीं है। फिर श्वेता अपना मूड ऑफ करके अपने ससुराल पहुंच जाती है। क्या हुआ श्वेता, तुम रो क्यों रही हो? तुम तो अपने मायके गई थी ना अभी। हाँ धीरज, मम्मी पापा हमारी शादी से नाखुश है और उन्होंने तो मुझे अपनी जायदाद से भी बेदखल कर दिया है। अब मैं क्या करूंगी? क्या ये तुम क्या कह रही हो? ऐसा नहीं हो सकता। हे भगवान, ये क्या हो गया? सोचा था कि मेरी करोडपति काली बहू से मैं ढेर सारे पैसे ऐंठूंगी, लेकिन यहाँ तो ये खुद ही करोड़पति से रोडपति बन गई। उन्होंने तो ये भी कहा है कि आइंदा हमें अपनी शक्ल भी मत दिखाना। अब मैं क्या करूंगी धीरज? अब बैठो रोते हुए, और क्या ही कर सकती हो तुम, इडियट कहीं की। धीरज का बर्ताव अचानक से बदल जाता है और वो गुस्सा होकर अपने कमरे में चला जाता है। अगले दिन जब श्वेता अपने सास ससुर को चाय नाश्ता देती है, तभी माँ जी पापा जी ये लीजिए, इसे यहीं पर रख दे और तू चली जा। दे दे के बस तू हमें चाय और नाश्ता ही दे सकती है, और तो तुझसे हम उम्मीद भी क्या रख सकते हैं, काली कलोटी कही की। हम्म, अपनी सास के मुंह से ऐसे शब्द सुनकर श्वेता दंग रह जाती है। अब हमारा मुंह क्या देख रही हो, जाओ दूसरे काम करो, बेवकूफ कही की। निकम्मों की तरह मुंह देखे जा रही है, काम की ना काज की, दुश्मन अनाज की। श्वेता को सास ससुर का यह बदला हुआ बर्ताव देख बहुत बुरा लगता है। बाद में जब वो धीरज के पास जाती है, तभी धीरज, क्या कर रहे हो तुम? बहुत बिजी लग रहे हो। चलो ना, कहीं कुछ दिनों के लिए घूमने चलते हैं, बहुत मजा आएगा। हम तो अभी तक हनीमून पर भी नहीं गए। अरे चुप करो यार, मैं तो तुम्हारी मनहूस शक्ल देखकर और तुम्हारी ये घटिया आवाज सुनकर थक गया हूँ। और अगर मैं तुम्हारे साथ हनीमून पर चला गया तो मेरी कितनी हंसाई होगी, इसका तुम्हें कोई अंदाजा भी है? लोग क्या सोचेंगे, पति दूध जैसा सफेद और बीवी कोयले से भी काली। हम्म, जाओ अपनी ये बदसूरत शक्ल लेकर सोने चली जाओ और मुझे भी सोने दो। धीरज इतना कहकर सो जाता है। श्वेता अपनी काली शक्ल आईने में देखती है और उसकी आंखें भर आती है। उसे एहसास हो जाता है कि उसके मम्मी पापा सही थे। अगले दिन वो एक पार्क में जाकर रोने लगती है और तभी उसी पार्क में उसके मम्मी पापा भी वॉक कर रहे होते हैं। वो अपने मम्मी पापा को देखकर उनके पास जाती है और उनके गले लगती है। क्या हुआ श्वेता बेटा, तुम रो क्यों रही हो? मम्मी, आप सही थी, मुझे आपकी बात मान लेनी चाहिए थी। आपने जैसे मुझे कहा, मैंने वैसा ही उन लोगों से कहा कि आपने मुझे जायदाद से बेदखल कर दिया है। और ये बात सुनते ही रातों रात सबके बर्ताव बदल गए। सब मुझसे बुरी तरह से पेश आने लगे हैं। मम्मी, ये तो होना ही था बेटा, हम इसीलिए नहीं चाहते थे कि तुम उस लड़के से शादी करो, इसीलिए कभी-कभी अपने माता-पिता की भी बात सुन लेनी चाहिए। मम्मी पापा, मुझे माफ कर दो। बस बेटा, अब रोना बंद करो। अब तुम्हें समझ आ चुका है ना कि इस दुनिया में कैसे कैसे लोग होते हैं। तुम काली हुई तो क्या हुआ, तुमसे भी कोई ना कोई प्यार जरूर करेगा, लेकिन तुम्हारा मन जानकर। प्यार रूप रंग से नहीं होता है, वो तो मन से होता है। और मेरी बेटी को भी उसका जीवन साथी जरूर मिलेगा, लेकिन जो जीवन साथी सिर्फ पैसों के लिए ही तुम्हारे साथ हो, उसे उसके हाल पर ही छोड़ देना चाहिए। हाँ मम्मी, आप बिल्कुल सही कह रही हो। अब जो गलती हो गई है उसके बारे में सोचकर चिंता करने की जगह उसे ठीक करने के बारे में सोचो और उससे कुछ सबक सीखकर अपनी जिंदगी में आगे बढ़ो। हाँ मम्मी, अब मैं यही करूंगी। श्वेता वापस अपने ससुराल चली जाती है और वहां जाकर वो धीरज के सामने मुस्कुराने लगती है। क्या हुआ, आज तुम्हारे इस काले से चेहरे पर अचानक से खुशी की रौनक कैसे आ गई? बात ही कुछ ऐसी है धीरज, मम्मी और पापा ने मेरे नाम पर पूरी जायदाद कर दी। मैं आज फिर से उन्हें मिलने गई थी और सब कुछ ठीक हो गया। क्या ये तो बहुत ही बड़ी खुशी की बात है श्वेता, तुमने तो मेरा दिन ही बना दिया यार। I just love you. तुमसे अच्छा इस दुनिया में और कोई भी नहीं है। अरे वाह धीरज, तुमने तो पल भर में गिरगिट की तरह अपना रंग बदल दिया। मैंने तुमसे ये बात क्या कह दी कि मेरे नाम पर पूरी जायदाद हो गई है। तुम तो मुझसे फिर से अच्छी तरह से बात करने लग गए। और जब जायदाद से मम्मी पापा ने मुझे बेदखल कर दिया था तब तो तुम मुझसे सीधे मुंह बात तक नहीं करते थे। अम, आ, ऐसी बात नहीं है श्वेता, वो मैं मैं काम के टेंशन के कारण थोड़ा स्ट्रेस में था, इसीलिए थोड़ी चिड़चिड़ हो गई। बस धीरज, अब और झूठ बोलने की कोई जरूरत नहीं है। मैं तुम्हारे सारे झूठ पकड़ चुकी हूँ। तुमने मुझसे सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए ही शादी की थी। मम्मी ने मुझे कहा था कि तू नाटक करके देखना और कहना उससे कि हमने तुझे जायदाद से बेदखल कर दिया है, फिर देखना कि कैसे सबका रंग बदलता है। और वही बात सच हुई। उसी नाटक के जरिए मैंने तुम्हारा और तुम्हारे माँ पापा का असली चेहरा देख लिया। हाँ धीरज, वो सब एक नाटक था। मम्मी पापा ने मुझे कभी जायदाद से बेदखल किया ही नहीं। क्या? लेकिन श्वेता मेरी बात तो सुनो। बस अब हमारे बीच बात करने को कुछ भी नहीं रहा धीरज। मैं आज अभी इसी वक्त ये रिश्ता यही खत्म कर रही हूँ और इस घर को छोड़कर जा रही हूँ। अब तुमसे सीधा मेरा लॉयर बात करेगा। मिलते हैं कोर्ट में, डिवोर्स पेपर साइन करने आ जाना वहां पर। इतना कहकर श्वेता वहां से चली जाती है और धीरज स्तब्ध रह जाता है और इस तरह अंत में वो दोनों अलग हो जाते हैं। जानकी अपने बेटे युवान और पति कमलनाथ के साथ रहती है। जानकी सिर्फ स्वदेशी वस्तुओं का ही वापर करती है और शुद्ध शाकाहारी खाना ही खाती है। एक दिन उसका बेटा युवान एक चाइनीज लड़की सूजी के साथ शादी करके घर आता है। एक चाइनीज लड़की को अपनी बहू देख जानकी को एकदम से 440 वोल्ट का झटका लगता है। अरे मोरी मैया, ये क्या कर दिया तूने युवान बेटा? अरे पूरे भारत देश की लड़कियां क्या एक साथ राखी बांधने आ गई थी क्या तुझे, जो तूने इस नास पीटी चीनी आइटम से शादी की? माँ, ये कोई चीनी आइटम नहीं है, ये मेरी चाइनीज बीवी सूजी है। ये है चाइनीज लेकिन दिल से पूरी हिंदुस्तानी है। नमस्ते चाचू माँ, चचुर जी, मेरा नाम सूजी है और मैं हूँ आपकी बहू।
आशीर्वाद दे दो। युवान, तुझे पता है ना मुझे चीनी वस्तुओं से सख्त नफरत है। चले तो चांद तक वरना शाम तक। हम्म, अपने सड़े हुए वस्तुओं की तरह ही तेरी ये बीवी भी वैसे रहेगी, खटारा पीस। आखिर ये भी तो मेड इन चाइना ही है। युवान बेटा, तुमने शादी करने से पहले हमसे पूछा तक नहीं, इतने बड़े हो गए हो तुम। चचू जी, युवान को मत डांटिए, इसमें उसकी कोई गलती नहीं। मैं एक बहुत ही अच्छी भाव बनूंगी, I promise. सूजी, भाव भाव नहीं, इट्स बहू। ओ ये बाहू। माँ, पापा, प्लीज मेरी खुशी के लिए सूजी को अपना लो, हमारे रिश्ते को अपना लो। बहुत मिन्नतें करने पर जानकी और कमलनाथ सूजी को अपने बेटे की खुशी के खातिर अपनाने के लिए तैयार हो जाते हैं। अगले दिन अपनी पहली रसोई के दौरान सूजी रसोई में दीवार पर चल रही छिपकली को पकड़ती है और कॉकरोचेस और चूहे को भी पकड़कर उनका सूप बनाती है और वही सूप अपने सास को खाने के लिए देती है। शाकाहारी जानकी उस सबको देख चौंक जाती है और तुरंत डर कर सोफे पर कूद पड़ती है। अरे ये पागल छोकरी, तेरी हिम्मत कैसे हुई ये सब पकाने की? अरे आज तक इस घर में किसी ने मांसाहारी खाने का जिक्र तक नहीं किया और तू चुड़ैल, तूने मांसाहारी खाना पका भी दिया। कल मोई कही की। लेकिन चाचू माँ, आप ऐसे क्यों डर रही है जैसे कि आपने कोई भूत देख ली? उतर जाओ नीचे। जानकी सोफे से नीचे उतरने जा ही रही होती है कि तभी वह धड़ाम से मुंह के बल गिर जाती है। आ, मर गई रे। ओ नो, मेरी चाचू माँ मर गई, अब मैं क्या करूंगी? अरे तेरे मुंह में दुनिया भर का गोबर, मैं जिंदा हूँ नालायक, उठा मुझे। ओ ये, मैं तुमको उठाती है, डोंट वरी ओके। फिर सूजी जानकी को उठाती है। तूने आज मेरे घर को अपवित्र कर दिया है, तुझे तो मैं तीन दिन तक भूखी रखूंगी। और हाँ, खबरदार अगर आइंदा से तूने मांसाहारी खाना बनाना तो दूर, उसके बारे में सोचा भी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। चौड़ी चाचू माँ, मैं अंदाज से नहीं बनाएगी और मैं सिर्फ शुद्ध शाकाहारी खाना ही बनाऊंगी, प्रॉमिस।
हम्म, बरगद वाली चुड़ैल है तू। अरे तुम चीनी लोगों के कारण ही भारत में कोरोना फैला था। पता नहीं किस पागल कुत्ते ने काटा था मेरे युवान को, जो तू चीनी लड़की से प्यार कर बेटा। ना शक्ल ना अकल, निकम्मी निगौड़ी कहीं की निकम्मी निगोरी। ये आपकी बहनें है क्या? और चुड़ैल कौन है? Is it your pet name? मेरा मतलब आपको सब प्यार से चुड़ैल बुलाते हैं क्या? क्या? रुक जा तू अब चीनी, आज तुझे तेरी नानी याद दिला के रहूंगी। जानकी बेलन लेकर सूजी के पीछे पड़ जाती है। रुक जा सूजी की बच्ची, आज तो इस सूजी के बदन का कोना कोना सुजा कर रहूंगी। हेल्प हेल्प। अपनी सास के खौफ से अब चाइनीज बहू सूजी साड़ी पहनकर पूजा पाठ करने लगती है और साथ ही भारतीय खाना बनाने की कोशिश भी करती है, लेकिन उससे वो खाना बन ही नहीं पाता। इसीलिए वो चाइनीज मोमो और चाइनीज नूडल्स बनाती है, जिसे देख सास और भी ज्यादा गुस्सा करती है। ओ मोरी मैया, अरे ओ खटारा माल, तुझे सौ बार समझाया है, फिर भी तेरे पल्ले नहीं पड़ती मेरी बातें। ये क्या केंचुए ला दिए है और ये क्या है मोमोज खोमोज, तू ही ठूस इस गंदगी को, बेल बुद्धि कहीं की। लेकिन चाचू माँ, ये तो शाकाहारी ही है। बेल बुद्धि, बुद्धि तो आप हो, मैं तो जवान हूँ। इसके मतलब ये हुई कि आप खुद को बेल बुद्धि बोल रही है। अरे ओ पगले औरत, चल फूट यहाँ से, मैं तो फंस गई हूँ इस चीनी चुड़ैल के साथ। हे भगवान, अब तू ही मुझे बचा सकता है। सूजी की टूटी फूटी मजाकिया हिंदी से मोहल्ले में सभी अब जानकी का मजाक उड़ाने लगते हैं, जिससे जानकी का माता और भी ज्यादा गर्म हो जाते हैं। एक दिन जानकी के घर पर उसकी सहेलियां आने वाली होती है। सूजी, मैं तुझे पहले ही वार्निंग दे रही हूँ, मेरी सहेलियों के सामने तू अपनी ये बंदरिया जैसी शक्ल लेकर नहीं आएगी, समझी तू? ठीक है चाचू माँ, मैं नहीं आएगी। जानकी अकेली ही एक प्रकार की डिश बनाती है और उसकी सहेलियां आने पर वो परोसती है। उस एक डिश को देखकर सहेलियां कहती हैं, क्या रे जानकी, कितनी कंजूस मक्खी चूस है रे तू। अरे पैसे बचा बचा कर कौन सा ताजमहल बांधने वाली है। हमारे घर आती है तब तो ठूस ठूस कर खाती है और तेरे घर आने के बाद हमें बस एक ही पदार्थ दे रही है। हम्म, वो दरअसल तभी वहां पर सूजी आती है। वो सबको चाइनीज मोमोज और चाइनीज नूडल्स परोसती है। किसने कही कि मेरी चाचू माँ कंजूस है। ये देखिए, मैंने आप लोगों के लिए ये सब बनाई है, बढ़िया है ना? अरे वाह सूजी, ये चाइनीज खाना तो बहुत ही लाजवाब है। जानकी, तू तो बड़ी ही भाग्यशाली है जो तुझे ये चाइनीज बहू मिली। हमारी बहू है तो भारत में रहकर भी विदेशी औरतों जितना घमंड करती है, और इसे देखो, विदेशी होकर भी कितनी भोली और संस्कारी है। जीती रहो बेटा। धनिया का वाद। <laughs> अरे बेटा, वो धनिया का वाद नहीं, धन्यवाद होता है। <laughs> ओह सॉरी, वही काकी जी। सब जाने के बाद जानकी सूजी से माफी मांगती है। सूजी बहू, शायद सब सही कह रहे थे, मैं ही गलत हूँ जो तुझे दिन रात चीनी होने के लिए ताने कसती रहती हूँ। तू चाहे चीनी हो या भारतीय, तू है तो एक इंसान ही, और सच में तू दिल की बड़ी ही साफ है रे। सॉरी, माफ कर दे अपने चाचू माँ को। <laughs> अरे चाचू माँ, आप माफी मत मांगे, आप तो हुक्का मांगिए। क्या हुक्का? आई मीन हुकुम, हुकुम करिए। अच्छा अच्छा, चल अब हम दोनों साथ में बैठकर वो मोमोज और नूडल्स खाते हैं। जानकी अपनी चाइनीज बहू को आखिर में अपना ही लेती है और दोनों एक साथ खुशी से रहने लगती है।